हेलो गाइस, हम बात करने वाले हैं बैंक ऑफ इंडिया इस कंपनी के बारे में। इस कंपनी का quarter three F Y twenty three का रिजल्ट आ चुका है सामने। तो कैसा रहा इस कंपनी का रिजल्ट और क्या इस कंपनी ने DIVIDEND दिया है कि नहीं, इसी के बारे में डिस्कशन करेंगे आज की इस वीडियो में। तो वीडियो को ज़रूर से एंड तक देखते रहना। बैंक ऑफ इंडिया की बात करें तो इस कंपनी का रिजल्ट आप लोगों के सामने प्रेजेंटेड है, स्टैंडअलोन रिजल्ट है। सारी अमाउंट से वो लैक्स के अंदर बताई गई है। क्वार्टर इन क्वार्टर बेस के ऊपर रिजल्ट्स को कंपेयर करेंगे, ये इस क्वार्टर का रिजल्ट, ये पिछले क्वार्टर का रिजल्ट है, ये पिछले साल सेम क्वार्टर का रिजल्ट देखने को मिल जाता है। कंपनी की इनकम की बात करें तो इंटरेस्ट एंड इनकम को मिलाकर यहाँ पर इस कंपनी का टोटल इनकम इस क्वार्टर के अंदर fourteen lakh fifteen thousand nine hundred sixty lakh rupees का कंपनी का टोटल इनकम है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले इनकम में एक अच्छी बढ़ोतरी होती हुई नजर आ जाती है। बाकी इस कंपनी के एक्सपेंस की बात करें तो interest and expense and other expense को मिलाकर, अदर ऑपरेशनल एक्सपेंस को मिलाकर कंपनी का टोटल एक्सपेंस यहाँ पर ten lakh fifty thousand seven hundred sixty seven lakh rupees की कंपनी के एक्सपेंस है। जिस प्रकार से कंपनी की इनकम बढ़ी है वैसे इस कंपनी के एक्सपेंस भी बढ़ते हुए नजर आ जाते हैं। बाकी इस कंपनी के नेट प्रॉफिट की बात करें तो टैक्स एंड एक्सपेंशन आइटम काटने के बाद कंपनी का नेट प्रॉफिट देखने को मिलता है one lakh fifteen thousand one hundred one lakh rupees का क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी के नेट प्रॉफिट में एक अच्छा जंप देखने को मिल जाता है। बाकी इस कंपनी के यहाँ पर से अर्निंग पर शेयर की बात करें ईपीएस है तो टू पॉइंट एट रुपीज़ का इस कंपनी का ईपीएस देखने को मिलता है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर तेजी से बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। बाकी इस कंपनी के एनपीएस आप लोग देखने जाओ, नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स, तो वो आप लोगों के सामने ग्रॉस एनपीए देखने को मिलता है सेवन पॉइंट सिक्स सिक्स परसेंट का, जो बहुत ही ज़्यादा है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर एनपीएस कम हुआ है, जो एक अच्छी बात है। और नेट एनपीए भी आप लोग देखने जाओ तो यार वन पॉइंट सिक्स परसेंट का देखने को मिल जाता है, जो मेरे हिसाब से तो भाई अभी भी बहुत ज़्यादा है। पर आप लोगों को एक चीज़ यहाँ पर अच्छी देखने को मिलती है, कंटिन्यूस इस कंपनी के एनपीएस यहाँ पर कम होते हुए नजर आ जाता है। ठीक है, तो ओवरऑल इस कंपनी का रिजल्ट कुछ इस प्रकार से देखने को मिल जाता है। कंपनी के विषय में करना क्या चाहिए इसकी बात करें तो कुछ यहाँ पर लेवल से जहाँ पर खरीदारी और बिकवाली करने का मौका है। सबसे पहला लेवल यहाँ पर देखने को मिलता है सेवेंटी फाइव पॉइंट फाइव रुपीज़ का लेवल है, सिक्सटी सिक्सटी रुपीज़ के आसपास का लेवल है और सेवन फोर्टी फाइव रुपीज़ का लेवल है और थर्टी रुपीज़ का लेवल है। ये सभी लेवल्स के ऊपर इस कंपनी के अंदर खरीदारी करने के मौके हैं। बिकवाली करना चाहते हो तो एक सौ दो रुपये का लेवल है। इसके साथ साथ और भी कुछ लेवल्स है जहां पर इस कंपनी के अंदर बिकवाली करके चल सकते हो। ठीक है, कंपनी की तरफ से कोई भी प्रकार का DIVIDEND का अनाउंसमेंट नहीं है। तो ये था यहाँ पर ओवरऑल रिजल्ट और टेक्निकल एनालिसिस इस कंपनी को लेकर खरीदारी और बिकवाली करने के लेवल्स। तो बस आज के लिए इतना ही। Good bye love, good bye, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.